तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल आपके? तो आज मैं बना रही हूँ paneer roll और paneer roll बनाने के लिए मैं यहाँ पे पनीर को सौटे कर ली हूँ। तो यहाँ मैं ऑयल ली हूँ और ऑयल में पनीर को कैप्सिकम, ऑनियन और शेजवान सॉस, टमाटो सॉस और थोड़ा सा गार्लिक डाल के अच्छे से सौटे कर ली हूँ। और उसके बाद यहाँ पे बनाना है बेस। तो इसके लिए मैं मैदा और आटा को यूज़ कर ली हूँ और ऐसे पराठे बना ले रही हूँ मैं। तो ये जो आटे और मैदे का पराठा बनाई हूँ, ये रेडी है। देखिए ये थोड़ा सा रेड रेड सा पका हुआ है, इसको ज़्यादा और नहीं पकाना है। और इसके बाद मैं जो बनाई थी पनीर को सौटे करके, उसको इसमें डाल देना है। तो इसको बिल्कुल हम सेंटर में डालेंगे और आप अपने हिसाब से इसको ले सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसमें ज़्यादा करके डाल रही हूँ पनीर। और इसके बाद इसके ऊपर कुछ वेजेस डाल देंगे, जैसे कि कैबेज, कैरेट और कुछ ओनियन। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा मेयोनीज़ को स्प्रेड कर दूँगी। ये कैरेट और कुकुम्बर से बना हुआ है और ये बहुत टेस्टी होता है, तो इसको यूज़ करूँगी। और इसके बाद इसमें थोड़ा सा केचप डाल लूँगी ऊपर से। इसको ऐसे दोनों हाथों से अच्छे से पकड़ के इसको दबा के फोल्ड करना है। और इसमें फॉइल पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपके घर में अगर टूथपिक हो तो ये टूथपिक आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और इसको अच्छे से ऐसे टाई कर देंगे तो ये हमारा रेडी है paneer roll. और इन्जॉय करिए आप लोग भी और चैनल को सब्सक्राइब करिए।